वेलकम फ्रेंड्स तो विजन डब्लू बीसीयस तो विजन डब्लू बीसीयस एर पक्खो थीके तो मदेर जोन्नों जे डब्लू बीसीयस 2021 मेंस के लुखो कोरे WBCS मेंस मॉक टेस्स सीरीस टा चोल छे तार सेट नंबर 18 आज के आमरा डिसकस कोर छी सेट नंबर 18 ने जमुन के आमी बुले छेला आमरा पेपर 5 एर कर्स्टिटूशन और पॉलिटी पार्ट टा के कवर कोरबो तो जरा जरा आमा देर चैनल ले नो तू ना छो तारा आमा देर चैनल के सब्सक्राइब करो वीडियोज गोलो भालो लागले लाइक करो शेयर करो आट आमा देर जोतो शड़ो शमस्टो यूट्यूब क्लासेज हुँछे टो शमस्टो यूट्यूब ग्लासेज र फ्री पीडियूफ नोट्स तुम्रा पे जावे आमादे ओफिशियल यूट्यूब ओफिशियल विजन डब्लूबी सीए सेर आप पे जिड़ा तुम्रा गूगल प्ले स्टोर थीके डाउनलोड कुरते परो एई आप पे तुम्रा आमादे शौमुस्त यूट्यूब क्लासे सेर पीदेस फ्री अफ कॉस्टे पे जाबे आप देर तेलिग्राम चानल हो तुम्रा आड होईते परो एक ने तुम्रा देर के गुरूतत पुन्न Cairo doğa प्रो प्ले प्रोन्यूब्ट्यूचलों प्ले सुवचियल कॉरा ओटेशियल कुरा हाय was for the first time authoritatively conceded by the British government through an indirect way through तुमादर के जिगाशा कोडचे that constituent assembly एर जे demand छिलो प्रोथों बार indirectly British government कौन भावे except कुरे छिलो Option A, Shimla Conference Option B, Agasth Offer Option C, Wevel Plan and Option D, None of the above तो की हवे राइट आंसर giving you 20 seconds for this question पूरी सेगंड एई क्वेश्चेन एर आंसर तुम्रामा के जानावे रोथों बार indirect way ते British government हारो तेर जोननू constituent assembly एर demand टाके की भावे concede कोरे छिलो बा की भावे accept कोरे छिलो तो अनेक राइए आंसर कोरे छो and आशाकोरी एटा जोखो नामरा making of Indian constitution पोडे था की तोखो नी अनेक easily एए question टा solve होए जाये तोखो नामरा पोडे हो था की and the right answer is option B, Agasth Offer 8th Agasth 1940 ते Agasth Offer देवा होई छिलो ते Agasth Offer प्रोथों बार constituent assembly एर दिमांटा के British government indirectly concede कोरे छिलो okay moving on second question which among the following best supported the idea of inclusion of fundamental rights in our constitution कौन रिपोर्ट बा कौन कमिशन बा कौन प्रपोजल बा कौन बिल एर माध्धु में fundamental right एर inclusion एर idea टाके आम दिर सुम्भी धाने support बा अडॉप्ट करा होई छिलो which among the following best supported the idea of inclusion of fundamental rights in our constitution option a option a Simon Commission option b Nehru Committee Report option c Swaraj Bill and option d Sapru Committee Report on Constitutional Proposals 1945 तो क्यों हबे right answer comment box से जाना आवे तो मदर के आमी 20 सेकेंड दिछी एक क्वेस्चेनेर जो नो एक टू चिंता भावना कोरे एक टू भेवे तुम्रा एक क्वेस्चेन टा किन्तू कूरते पारवे fundamental writer inclusion ताके best support कौन आक्ट बा कौन कमिटी बा कौन बिलेर मद्ध में करा हुई छी लो तो अनेगरा आंसर कोरे चो अन ताहोले सोटिक उत्तर हुए जात छे option D सप्रू कमिटी रिपोर्ट सप्रू कमिटी रिपोर्ट अन कंस्टिटूशनल प्रपोसल 1945 एटा ते ही आमादेर शोंबी धाने fundamental right के inclusion कौरा include कौरा idea टाके best way ते support कौरा होई छी लो धाको स्वराज बिल जेटा 1895 एशे छी लो शेटा नाम थी कही बूस्टे पार छो इट वस created under the guidance of बाल गंग अधर्क्ति ला एटा ते हो किजुकीजु fundamental rights like freedom of speech, right to privacy, right to franchise, एरोकों fundamental right आर कौथा बौला होई छी लो मोतिलाल नहरू एर जे नहरू रिपोर्ट छीलो, शेटा ते हो किन्तु fundamental right एर कौथा बौला होई छे, पाट इंडियान इंक्लूजन एर जे best supported idea आमनिया जुदी बोली, तावले best supported idea सप्रू कमिटी एर recommendation छीलो, जेटा 1945 ए constitutional proposal एर जुन्नो, सप्रू कमिटी, fundamental right जुन्नो जे recommendations गुलो दिये छिलो, like committee recommendation जुदी आम रह देखी, तावले एरा बोले छिलो, एक committee थी बोला हो छिलो, एक committee थी बोला हो छिलो, आईशवमोस तो राइट से justiciable राखा, part 3 ते enforce को राएशवमोस तो कौथा किन्तु, बोला हो छिलो, so right answer is option D, Sapru committee report, moving on. थर्ड, which of the following states in India is exempted from reservation for scheduled caste in पंचायती राज इंस्टिटूशन ने एई चाट्टे ऑप्शनेर मुद देख कौन state of India ते एसी देर जोन नो reservation के exempt करा होई छे, exclude करा होई छे which state is exempted from reservation for scheduled caste in पंचायती राज इंस्टिटूशन तो की अबे राइट आंसर तरह तरी comment box से जाना हो तो शोड़ी गुत्त रुच्च अप्शन सी अरुनाचल प्रदेश आम राजानी देट पंचायती राज इंस्टिटूशन जेटान 73rd constitutional amendment एर माध्धो में एशे छेलो शेटा पंचायती राज इंस्टिटूशन इंडिया ते को एक्टा स्टेटे किन्तु एक्जेम्टेड आचे राइट नौर्थी स्टेर को एक्टा स्टेटे एक्जेम्टेड आचे similarly schedule caste एर जुन्नो जो reservation प्रोवाइड करा होई शेटाव एक्जेम्टेड आचे इन स्टेट लाइक आरुणाचल प्रदेश clear moving on एटा कौन अक्टेर माध्धो में बा कौन अमेंडमेंटेर माध्धो में करा होई चलो तो एई provision टा एई एक्जेम्टें टा प्रोवाइड करा होई चलो by 83rd amendment act 2000 clear moving on 4th the Assam Reorganization Act 1969 created which of the following state Assam Reorganization Act 1969 नेर माध्धो में कौन state बा कौन states create करा होई चलो option A Meghalay option B Meghalay and Mizoram option C Mizoram and option D Manipur Tripura Nagaland तो की अबे right answer Assam Reorganization Act 1969 तो right answer उच्चे option A Meghalay only Assam Reorganization Act 1969 नेर माध्धो में Meghalay state star creation करा होई चलो okay बाकी जुदी आमरा static point देगी तो देखते पारो that A actor माध्धो में शुदू Meghalayर स्थापना करा होई चलो and एट आते special provisions प्रोवाइड करा होई चलो that कौन option T correctly matched नहीं बा विच option is matched wrongly option तुमा देर काचे आचे तुमा देर सामने आचे option टा तो की अच्चे राइड आंसर तो एकाने आमरा जुदी एक टू डेखते पारोशना ना कोर लियो एक question and answer आमरा कोरते पारी because आमरा शौभाई जानी schedule 10 schedule 10 deals with anti-defection law जाले right answer is option D schedule 10 of panchayat panchayat कौन schedule आचे तो it is in 11th schedule तो 10th schedule आमरा जानी anti-defection lawyer को था बोला आचे तो एक आने right answer is option D schedule 10 panchayats panchayats होबे ना panchayats से जागा जुदी anti-defection lawyer को था बोला होतो ता होले एटा correctly matched होतो बाकी तीन टे option ने जे गुलो आचे शे तारा यागतों मी correctly matched आचे only option D was incorrectly matched moving on 6 article 20 to 22 relate to the fundamental right of to life and personal liberty these rights are available to article 20-22 जे fundamental rights of life and personal liberty भारोतर सुंबिधन प्रोवाइट कोरे ए राइट गुलो कादेर काचे available आचे citizens, citizens and non-citizens both natural person as well as artificial person all person who have juristic personality क्या आबे राइट आंसर what will be the right answer friend तार तारी comment box से आंसर टे जाना तार पर आंसर टा बोलची so the right answer will be option B citizens and non-citizens citizen as well as non-citizens शौबाई के ए आटिकल 22 का आटिकल 22 ते जे fundamental rights प्रोवाइट कोर आचे शेटा अवेलेबल आचे for citizens as well as non-citizens moving on seventh consider the following statements अटरी जनरल of India can option A take part in the proceedings of the Lok Sabha option B be a member of a committee of Lok Sabha speak in the Lok Sabha option C statement C vote in the Lok Sabha which of the following are which of the following statements या which of the above mentioned statements are correct 18th statement यर मोद दे कौन statements गुलो right आचे correct आचे statement की किया चे तो प्रोथम जेटा बोला taking part he can take part in the proceedings of Lok Sabha he can be a member of the committee of Lok Sabha and option statement 3 vote in the Lok Sabha तो की अबे राइट आंसर, राइट आंसर विल बी, अमा कमेंट बॉक्स से जा नाओ, तो आगे, तो वनेक राइट आंसर को रहे चो, और राइट आंसर इस option C, 1, 2, 3, all the 3 options are correct, जोदी आमी देगी देखो, अट्री जेनरल अव इंडिया एर जे पोस्ट था के, शेटा पार्लियमेंट एर अक्ट मिनिस्टर एर पोस्ट एर पैरलल था के, यह कान टेक पार्ट इन प्रोसीडिंग अफ आइधर हाउस, जे कोनो हाउस, लोग सबा हो की राज्यो सबा हो, विकाने, यह कान टेक पार्लियमेंट, पार्लियमेंट ए जे कोनो कमिटी एर मेंबर होई ते पारेन एट ओरनी जेनरल, and he has the right to speak in the पार्लियमेंट, but he has no right to vote, ता होले आंसर टा की होवे, एकाने, आमी आप्ट भूल कोरे चीरा दा राओ, तो the right option will be option D, 1 and 2 is correct, vote in लोग सबा, उनी वोट कुरते पारेन, उनी लोग सबा होग की राज्यो सबा होगता, ओ धेर प्रेसीडिंग से, प्रेसीडिंग से पार्ट निते पारेन, जे कोनो कमिटी एर मेंबर होई ते पारेन, उनी बोलते हो पारेन, he can speak in the लोग सबा और पार्लियमेंट और राज्य सबा, बट, he has no right to vote, उनी वोट कुरते पारेन, तो right answer will be option D, 1 and 2 only, moving on, the government enacted the Panchayat Extension to Scheduled Areas Act, which one of the following is not identified as its objective, government 1996 से, पेसा Act ने चलो, Panchayat Extension to Scheduled Areas Act, एक तेर, objective, इचाटे option ने मुद दे, कौन ता, ने, which of the following is not the objective of पेसा Act, option A, to provide self-governance, option B, to recognize traditional rights, option C, to create autonomous regions in tribal areas and option D, to free tribal people from exploitation, so की अबे राइट आंसर, तो पेसा एक्टेर, objective होच्छे, आमरा, जोखन लक्ष्मिकान पोडे था की, शेखाने, objective of पेसा Act भालो, कोरेब, जाना नो आछे, but, still, जारा पोडो नाई, तारा, एखांधी के, क्लास कोरार पर, एक्लास टा कोरार पर निश्चोई गिये, एए Act टाके पोडबे, एखांधी के क्वेस्चेन आशे, तो राइट आंसर विल बी, option D, to free tribal people from exploitation, tribal people, पीपल्स के, exploitation थीके, बाचा नो, बाचा नो टा, एए Act इर, objective नोई, एक्टर objective टा होच्चे, self-governments प्रोवाइट कोरा, traditional rights के recognize कोरा, tribal areas थे, autonomous regions दी ए, local glass grass loot, level democracy टाके enhance कोरा, clear, moving on, 9th question, according to the constitution of India, which of the following are fundamental for the governance of the country, एक्टर देशेर, governance इर जुननो, भारो तेर governance इर जुननो, as per the constitution, which of the following is fundamental, option A होच्चे fundamental rights, option B होच्चे fundamental duties, option C होच्चे DPSP, and option D होच्चे fundamental right, and fundamental duties, इक questionnaire जुननो, तो 10 seconds हो देवा होच्चे इतना, ताई आमी answer tag तम तरह तरही बोले दिच्छी, और आनेक रही answer कोरे हो फेले च्छो, तो right answer is option C, DPSP, DPSP is the fundamental for governance in the country, okay, as per the constitution of India, moving on, 10th, consider the following statement regarding no confidence motion in India, no confidence motion, नेर बया परे, दूटो statement एक हने दावा आचे, तो मा देर के identify कुरते होचे, क्वोन statement गुलो right आचे, correct आचे, first statement, there is no mention of no confidence motion in the constitution of India, and second, a motion of no confidence can be introduced only in loksabha, तो option तो मा दे शाम में आचे, अम आगे जानाओ, comment box से that right answer की होबे, which of the above statement are correct, is or are correct, तो की होबे right answer? the right answer is option C, both 1 and 2, both 1 and 2 option is correct, दाखो, no confidence motion, शुदू लोक्षभाती originate कोड़ते पारे, and no confidence motion, बोले exact term, आम अदिर सुम्भी धाने, किन्तु कोथाव mentioned name, okay, moving on, 11, who among the following, have the right to vote in the elections, to both लोक्षभा और राज्यसभा, राज्यो सभायर election हो, कि लोक्षभायर election हो, ए दूटो election ने, कार काचे, वोट कारार, ओधिकार, थाके, option A, elected members of lower house of parliament, option B, elected members of upper house of parliament, option C, elected members of upper house of state legislature, and option D, elected members of lower house of state legislature, यह अबे right answer, राज्यो सभायर और लोक्षभा, दूटो ती, दूटोर election ती, कारा वोट कोरते पारे, उधाको, lower house of parliament, माने लोक्षभायर MPs रा, लोक्षभायर निर्वाचोंने, तो वोट करे, बट राज्यो सभायर निर्वाचोंने, वोट करे ना, सिमिलरली, राज्यो सभायर मेंबर राज्यो सभायर निर्वाचोंने, वोट करे ना, elected members of upper house of state legislature, तारा लोक्षभाते करे, बट राज्यो सभाते करे ना, तो राज्यो सभाते के करबे, राज्यो सभाते MLA's रा करे, त. इस elected member of lower house करे, सिमिलरली, लोक्षभादते तो शारा भारो ते प्रुतिक मानुशी वोट कुरते परे so the right option is option D elected members of lower house of the state legislature moving on एकने देखे नाओ PDF तुम रहे static points गुलो पे जागे moving on well article 156 of the constitution of India provides that a governor shall hold office for a term of 5 year from the date on which he enters upon his office which of the following can be reduced from this article 156 बॉले that भारो तर सुम्विधान अनुजाई governor निजर office से धुकार और पाज बच्छर ओबदी office से थाकते पारे एई article थी के एई article रे statement थी के आमरा की जिनिश मानते पारी what can we deduce from this statement first statement no governor can be removed from office till completion of his term and second statement no governor can continue in office beyond 5 years की अबे right answer तो right answer is option D neither one nor two दाखो अमरा जानी that governor tenure 5 years होचे बट उना के एक्जन राज्यपाल तो तो खोनी थाके जो तो खोन राष्ट्रपुती एर इच्छा थाके तो president can remove any person before completion of his term option statement 1 तो इमनी भूल होएगा लो and राष्ट्रपुती जो दिच्चा है ता होले राष्ट्रपुती एक्जन मानुष के 5 years थीके बेशी हो गवर्नर थाकते दिते ही परे तो तो उना रिक्छा रूपरे as per his pleasure तो second statement is also wrong so option D is the right answer neither one nor two sorry neither one nor two clear moving on 13 which of the following is the part of the electoral college for the president but not the forum for his impeachment एकाने जे चाटे option आछे एई option एर मुद्दे तो मादेर के जिगाशा कोर छे एई option एर मुद्दे कारा president एर election ए तो vote कोरते पारे but impeachment ए vote कोरते पारे ना option A लोक्षभा option B राज्योषभा option C state legislative councils are option D state legislative assemblies you have a right answer which one of the following is a part of the electoral college for the president but not for the not the forum for its impeachment this right answer is option D state legislative assembly अर्टिकल 54 उनु जाए electoral college of president ए लोक्षभा राज्योषभा और state legislative assembly एर मेंबर रा वोट कोरे but article 61 जेता impeachment of president एर कोथा बोले शेका ने state legislative assembly does not take part in the process of impeachment of the president so state legislative assembly एर मेंबर रा resident के elect तो कोड़ते पारे but impeach कोड़ते पारे ना clear moving on consider the following statement तो मदर के देवा आछे तो मदर के identify कुरते होबे कोण statement गुलो राइट आछे first statement the council of minister in the centre shall be collectively responsible to the parliament second statement the union minister shall hold the office during the pleasure of the president of India third option the prime minister shall communicate the president about the proposal for legislation की अभी राइट आंसर सारदारी comment box से आंसरते जाना आभी ? so friends the right answer is option c one and three only Rau damp statement our second statement i right baki second statement is first or third statement i right second statement is wrong union ministers shall hold the office during the pleasure of president of India राक Option राशे पुलो करे करे नादे राशे हमाना राशे करे मीनेन щा hold the office only during the pleasure of the prime minister prime minister जुदी राश्टरपुती के recommend को रे दाए की 8% के union ministry थी के शौराहिते हो बे राश्टरपुती will make him resign okay so the right answer is option C moving on 15 what will follow if a money bill is substantially amended by the Rajya Shabha जुदी Rajya Shabha after money bill के amend को रे दाए ताहोले परवर्थी ते की कोराजे ते पारे option A लोक्षभा bill साते proceed कोरते पारे with or without accepting the recommendation of Rajya Shabha option B लोक्षभा cannot consider the bill further लोक्षभा bill टाके consider कोरते पारे न लोक्षभा may send the bill to Rajya Shabha for reconsideration and option D president may call for a joint sitting for passing the bill तो की ओभे राजे आंसर sorry तो अम्रा जानी that money bill money bill इर उपरे Rajya Shabha को नो उधिकर था के न so right answer is option A जुदी Rajya Shabha money bill के amend कोरे दाए still लोक्षभा can proceed with the bill accepting or not accepting the recommendation of Rajya Shabha clear? moving on 16, the first constitutional amendment was challenged in which case कौन के से first constitutional amendment के challenge को रा हुई छिलो option A, Sankari Prasad versus Union of India option B, Sajjan Singh versus State of Rajasthan option C, A.K. Gopalan versus State of Madras and option D, Golaknath versus State of Punjab कियो अबे right answer first constitutional amendment के कौन के से challenge कौरा हुई छिलो so अनेकरा या answer कौरे छो and the right answer is option A Sankari Prasad versus Union of India के से प्रोथों constitutional amendment के challenge कौरा हुई छिलो moving on 17, who expressed the view the Supreme Court of India has more power than any other Supreme Court in any part of the world एई statement के दिये छिले option A, Justice Khanna option B, BM Rao option C, KM Munshi and option D, A. Krishna Iyer के अभे right answer who expressed the view that Supreme Court of India has more power than any other Supreme Court in the world so अनेकरा या answer कौरे छो a right answer कौरे छो and the right answer is option A oh sorry, option D A. Krishna Iyer allow the Krishna Iyer a statement at DHLN that Supreme Court of India has more power than any other Supreme Court in any part of the world moving on 18, which of the following section of Indian Penal Code has been declared unconstitutional by the Supreme Court of India Supreme Court of India कौन section of IPC के unconstitutional declare करा होए छे section 121 section 303 section 307 and section 366 तो की होच्चे right answer तो अनेकरा या answer कौरे छो answer टा कोरते थाको आमी तार पर बोलची answer टा right answer टा आमी जाना च्छी but still I am waiting for your answer तो शोड़ी गुत्त रोच्चे option B section 303 के unconstitutional बोले scrub कोरे दवा होई छे बाई Supreme Court of India आर IPC Indian Penal Code के के formulate कोरे छेलो तो इत वस formulated in the colonial India बाई Thomas Mculay Babilton Mculay Thomas Babilton Mculay इठा के formulate कोरे छेले Indian Penal Code Okay, moving on 19 Which of the following amendment of the constitution abolish the privy purses and privileges of the Indian princes Indian princes इर privy purses और privileges के कौन amendment इर माद़ो में abolish कोरा होई छेलो option A 26th amendment option B 28th amendment option C 30th amendment and option D 32nd amendment तो किया भी राइट आंसर आने गरा है आंसर कोरे छो and the right answer is option A 26th amendment act 26th amendment इर माद़ो में Indian princes इर privy purses और privileges के abolish कोरा होई छेलो moving on last question of the day the national commission for schedule caste was created by which amendment कौन amendment इर माद़ो में national commission for schedule caste create कोरा होई छेलो बाइ establish कोरा होई छेलो so the right answer is option C 89th amendment act 89th amendment act इर माद़ो में national commission for schedule caste create कोरा होई छेलो बाना होई छेलो establish कोरा होई छेलो so that's it for this set friend next set है आम रा set 19 आनबो जी set है आम रा paper 5 economy पाट्टा कोरबो okay so till that time thank you study hard all the best जहन meet you in the next class जबस्टा कोरा होई जीए